हमारा जो टॉपिक है वो है पाचन की कार्यकी में पाचन एंजाइम। विभिन्न प्रकार के डाइजेस्टिव जो एंजाइम हैं उनके बारे में हम आज अध्ययन करेंगे। आहार नाल में पोषक तत्वों के जल अपघटन की दर विशेष उत्प्रेरकों द्वारा बढ़ाई जाती है और इन जो कैटलिस्ट हैं इनको हम पाचक एंजाइम, डाइजेस्टिव एंजाइम कहते हैं। ये पाचक एंजाइम ग्लैंड्स द्वारा, विभिन्न प्रकार की ग्रंथियों द्वारा स्रावित होकर क्या काम करते हैं कि जटिल भोजन अवयवों को सरल अवयवों में परिवर्तित करते हैं, क्योंकि पाचन एक क्रिया है जिसमें जटिल अवयवों को सरल अवयवों में बदला जाता है। ये एंजाइम रासायनिक क्रिया, ये जो एंजाइम हैं, ये जो रासायनिक क्रियाएँ करते हैं वो अभिक्रिया एक तरह की जल अपघटन प्रकार की होती है। अतः उत्प्रेरक एंजाइम जो है उसे हाइड्रोलेजेज भी कहते हैं। जैसे ये हमारी ये रासायनिक अभिक्रिया है, इसमें ये कोई जटिल अवयव है और इसका ये जल अपघटन होकर दो अवयवों में टूटा है, तो ये हाइड्रोलेजेज भी कहलाते हैं। ये जिन पोषक पदार्थों के जल अपघटन का उत्प्रेरण करते हैं उसी के अनुसार इन्हें चार श्रेणियों में विभक्त किया गया है, बांटा गया है। पहला है कार्बोहाइड्रेजेज, दूसरा प्रोटीनेजेज, तीसरा लाइपेजेज, चौथा न्यूक्लियेजेज। इसमें पहला हम पढ़ रहे हैं कार्बोहाइड्रेजेज। वे एंजाइम जो कार्बोहाइड्रेट को अपघटित करते हैं उन्हें कार्बोहाइड्रेजेज कहते हैं। अब कार्बोहाइड्रेट का जो सबसे मुख्य लक्षण होता है वो होता है कि उसके अंदर ग्लाइकोसाइडिक बंध पाया जाता है और उन कार्बोहाइड्रेट का वर्गीकरण भी उस बंध के हिसाब से ही किया जाता है। तो ग्लाइकोसाइडिक बंध का प्रकार ही ये तय करेगा कि किस प्रकार का कार्बोहाइड्रेजेज एंजाइम है वो इनके ऊपर रिएक्शन करेगा, क्रियाएं करेगा। तो ये दो प्रकार के होते हैं। पहला आता है पॉलीसेकेराइडेज या इसे एमाइलेज भी कहते हैं। पॉलीसेकेराइड ये क्या करता है, पॉलीसेकेराइडेज ये एंजाइम पॉलीसेकेराइड प्रकार की जो कार्बोहाइड्रेट है उनका फिर डाई सेकेराइड्स में विखंडन कर देता है। तो भोजन के अंदर जो पॉलीसेकेराइड के रूप में मुख्यतः स्टार्च है, सेलुलोज है आदि पाए जाते हैं। तो जो स्टार्च जैसे है, स्टार्च का ये पाचन किसमें करता है, माल्टोज के अंदर इसे बदल देता है। दूसरे प्रकार का है डाइसेकेराइडेज।
ये एंजाइम डाइसेकेराइड को मोनोसेकेराइड में तोड़ते हैं। इनमें मुख्यतः एंजाइम्स कौन कौन से आते हैं? पहला जैसे माल्टेज है, ये माल्टेज कर, क्या करता है? माल्टोज को दो ग्लूकोज के अणुओं में तोड़ता है। दूसरा जैसे सुक्रेज है, ये सुक्रोज को ग्लूकोज और फ्रक्टोज में तोड़ता है। इसी प्रकार जो दूध में पाया जाता है लैक्टोज, उसको तोड़ने के लिए लैक्टेज है, वो ग्लूकोज और गैलेक्टोज को ग्लूकोज और गैलेक्टोज में लैक्टोज को बदल देता है। दूसरे प्रकार का आता है प्रोटीनेजेज। वे एंजाइम जो प्रोटीन को एमिनो अम्लों में विखंडित करते हैं, क्योंकि प्रोटीन है वो एमिनो अम्लों के बहुलक होते हैं और प्रोटीन है वो उसको तोड़ के एमिनो अम्ल बना देते हैं। इन्हें दो समूह में बांटते हैं। एक आता है एंडोपेप्टिडेज। ये बड़े प्रोटीन अणुओं के बीच बीच के बंधों को तोड़कर उन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में विखंडित करते हैं और इस प्रकार के जो हैं उन्हें प्रोटियोलाइटिक एंजाइम भी कहते हैं। ये हल्के क्षारीय माध्यम में क्रिया करते हैं। इनमें ये एंजाइम्स हैं कुछ, जैसे है ट्रिप्सिन। ये ट्रिप्सिन क्या करता है कि ये जो जब स्रावित तो होता है तो ये निष्क्रिय अवस्था में ट्रिप्सो, ट्रिप्सिनोजन के रूप में स्रावित होता है। ट्रिप्सिनोजन के रूप में स्रावित होता है और एंटेरोकाइनेज जेज की उपस्थिति में ये ट्रिप्सिनोजन से ट्रिप्सिन बनाता है। दूसरा आता है काइमोट्रिप्सिन। ये काइमोट्रिप्सिनोजन के रूप में स्रावित होता है और ये इसका स्रावण अग्नाशय से होता है। इसी प्रकार तीसरा है पेप्सिन। ये निष्क्रिय पेप्सिनोजन के रूप में स्रावित होता है और एच जो आमाशय से निकल, जठर से जो एच निकलता है उससे ये क्रियाशील होकर पेप्सिन में बदलता है। अगला आता है रेनिन। ये आमाशय से गैस्ट्रिक जूस के साथ में स्रावित होता है और ये दूध में, दूध के जो घुलनशील प्रोटीन है केसिनोजन, उनको अघुलनशील केसिन में बदलता है। तो पहला एंडोपेप्टिडेज था जो बीच से तोड़ रहा था, अब आता है एक्सोपेप्टिडेज। ये क्या करता है? ये पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं के बंधों को तोड़कर इनके सिरों पर स्थित एमिनो एसिड्स जो हैं उनको अलग करता है। तो सिरों पर एमिनो अम्ल है उनको अलग करता रहता है। इनमें पहला आता है कार्बोक्सीपेप्टिडेज। ये सिरे पर स्थित कार्बोक्सिल जो समूह हैं वाले जो एमिनो अम्ल हैं उनको अलग कर देता है। दूसरा एमिनोपेप्टिडेज, ये एमिनो जो समूह है, जिस एमिनो अम्ल के अंदर एमिनो समूह है, उनको जो पेप्टाइड बंध जो है उनके पेप्टाइड बंधों को तोड़ देता है, तो एमिनो समूह वाले एमिनो अम्ल अलग हो जाते हैं। तीसरा आता है डाइपेप्टिडेज। ये डाइपेप्टाइड को विखंडित करता है, क्योंकि दो एमिनो के एमिनो अम्ल हैं उनके बीच में पेप्टाइड बंध होता है और डाइपेप्टाइड दो एमिनो अम्ल को कहते हैं, तो जो उनके बीच का जो बंध है पेप्टाइड उसको तोड़ने का काम है ये करते हैं। तीसरे प्रकार के हैं लाइपेजेज। ये एंजाइम वसाओं के एस्टर बंधों को, वसाओं के मध्य जो एस्टर बंध है उनको तोड़कर इनका विखंडन करते हैं। और विखंडन करते हैं तो कैसे करते हैं कि वसाएँ पहले जल अपघटन द्वारा डाइग्लिसराइड और मोनोग्लिसराइड में बदलती हैं और फिर ग्लिसरॉल व वसा अम्लों में जल अपघटित हो जाती है। यह है जल अपघटन है अग्नाशय और आमाशय द्वारा स्रावित लाइपेजेज जो एंजाइम्स हैं उनके द्वारा होता है। चौथा है न्यूक्लिएजेज। ये एंजाइम न्यूक्लिक अम्लों, न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोसाइड्स हैं उनको अपघटित करने का कार्य करता है। तो ये हमारे जो एंजाइम्स थे पाचन के लिए वो हैं।